Hello students, welcome back to Pi Study Circle. My name is Mohammad Asif. Today in this class we will discuss about the social science class NIOS. ठीक है, लेकिन इससे पहले मैं आपको एक बहुत महत्वपूर्ण इंफॉर्मेशन देना चाहता हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो ये हमारी क्लास है ये हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों मीडियम के बच्चों के लिए है और अप्रैल वाले बच्चे और अक्टूबर वाले बच्चे दोनों ही बच्चे इस क्लास से, इस लेक्चर से फ़ायदा ले सकते हैं, क्योंकि परीक्षा की दृष्टि से ये क्लासें आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेंगी। प्यारे बच्चों, इसके अलावा एक इन्फॉर्मेशन आपके लिए ये है कि अगर आप हमारे इस लेक्चर को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो ये आपकी पहली क्लास है, लेकिन यदि आप हमारे ऐप पर यानी कि पीएससी यानी कि Pi Study Circle पर अगर आप इसको देख रहे हैं तो ये आपकी डेमो क्लास है। इसी प्रकार की दो और क्लासें आपके लिए अवेलेबल होंगी, लेकिन अगर आप पूरा कोर्स देखना चाहते हैं, आप पूरा कोर्स आप परचेज करना चाहते हैं तो उसका आप Pi Study Circle जो हमारा ऐप है वहां जाकर आप उसको ले सकते हैं, उसको परचेज कर सकते हैं। लेकिन आपके मन में ये प्रश्न उठ रहा होगा कि सर ने ये तो बता दिया कि हमारे ऐप के ऊपर ये कोर्स अवेलेबल है, लेकिन इसका कॉस्ट क्या होगा। कॉस्ट को लेकर आपकी शंकाएं बहुत जल्दी मैं अभी दूर कर रहा हूं कि इसका कॉस्ट क्या होगा। बहुत ही मामूली, बहुत ही किफ़ायती कॉस्ट इसका रखा गया है और ये कोई इतना बड़ा कॉस्ट नहीं है कि वो आपके लिए भारी भरकम हो या फिर आपके ऊपर बोझ डालता है। तो आइए देखते हैं सबसे पहले इस कोर्स का कॉस्ट क्या तय है। तो सबसे पहले देखिए कि हमारा लिखा है कि कोर्स की जो फी है एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे, लेकिन एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे नहीं, बहुत कम, बहुत कम आपके लिए है। डिस्काउंट फी है आपकी 199, ओनली 199 Social Science NIOS का पूरा कंप्लीट कोर्स, और एक ही लेक्चर के अंदर आपको चीज़ें बिल्कुल अच्छे से समझ में आएंगी और आपकी जो भी इंक्वायरीज हैं, जो भी आपकी समस्याएं हैं, उन सब का भी समाधान किया जाएगा। प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन जो परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, बार-बार पूछे जाते हैं, उनको फोकस करके आपकी स्टडी को आगे बढ़ाया जाएगा। लेकिन 199 जो आपका ये कॉस्ट है वो अगर आप देख रहे हैं कि 30 अक्टूबर 2021 तक अगर आप रात को 11 बजे तक भी अगर इस कोर्स को आप परचेज कर से, करते हैं तो वो 199 में नहीं बल्कि आपको 149 यानी एक सौ उनचास रुपये में मिलेगा। केवल एक सौ उनचास रुपये में आपको ये पूरा कोर्स अवेलेबल होगा और दोनों ही भाषा यानी कि अंग्रेजी यानी कि इंग्लिश मीडियम, हिंदी मीडियम, दोनों बच्चों के लिए ये कोर्स उपयोगी होगा, महत्वपूर्ण होगा। तो आइए आज हम अपने इस लेक्चर की शुरुआत करते हैं। ये हमारी पहली क्लास, जैसा कि मैंने बताया यूट्यूब की पहली क्लास। तो आइए चैप्टर नंबर वन की हम शुरुआत करते हैं। Social Science कोड है इसका, आप देख रहे हैं 213।
और सबसे पहला जो हमारा चैप्टर है, चैप्टर हिस्ट्री का है, जिसका टाइटल आपके सामने लिखा हुआ है Prachin Vishv यानी एंशियंट वर्ल्ड। ठीक है, तो इसके अंदर हम सबसे पहले हिस्ट्री का लेसन कर रहे हैं और हिस्ट्री के लेसन के अंदर जो हमारा पहला चैप्टर है उसका नाम है एंशियंट वर्ल्ड यानी कि Prachin Vishv. ठीक है, इसके अंदर हम क्या पढ़ेंगे, ठीक है, in this chapter we will discuss about the civilisations यानी कि सभ्यताओं के बारे में हम इस अपने लेक्चर के अंदर डिस्कस करेंगे आपके साथ में। यहाँ देखिए दो भागों में हमारी सिविलाइजेशन को डिवाइड किया गया है। सबसे पहले आप देख रहे हैं कांस्य युगीन सभ्यताएं, ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन, और नंबर टू पर है लोह युगीन सभ्यताएं यानी कि आयरन एज सिविलाइजेशन। ठीक है, द क्लासिफिकेशन क्या क्या किया गया है, इसका क्लासिफिकेशन किया गया है। ठीक है, किसका किया गया, सिविलाइजेशन का। इसको बताया गया कि ये दो प्रकार की होती हैं, एक तो कांस्य युगीन सभ्यता, दूसरी होती है लोह युगीन सभ्यताएं। ठीक है, अब हम पढ़ेंगे कि जो कांस्य युगीन सभ्यताएं हैं ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन में, उसमें प्रमुख प्रमुख कौन कौन सी सभ्यताएं हैं। तो सबसे पहले आप देख रहे हैं कि यहाँ है हमारी मेसोपोटामिया की सभ्यता, मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन, मिस्र की सभ्यता इजिप्टियन सिविलाइजेशन, चीनी सभ्यता it mean Chinese civilization, and next and last Sindhu घाटी सभ्यता इंडस वैली सिविलाइजेशन, है ना। ये सारी जो सिविलाइजेशन है, the all civilization belong to bronze age civilization. ठीक है, on the other hand iron age civilization, और इसमें कौन कौन सी हमारी महत्वपूर्ण सभ्यताएं हैं, तो सबसे पहले आप देख रहे हैं यहाँ पर यूनानी सभ्यता यानी कि ग्रीक सिविलाइजेशन, देन रोमन सभ्यता रोमन सिविलाइजेशन, और उसके बाद में है ईरानी सभ्यता यानी पर्शियन सिविलाइजेशन। तो हमने देखा कि हमने क्लासीफाई किया अपनी सिविलाइजेशन को, अपनी सभ्यताओं को। सबसे पहले हमने सीखा कि सिविलाइजेशंस जो है उनको दो भागों में हम डिवाइड कर सकते हैं, उसको क्लासीफाई कर सकते हैं ब्रॉन्ज एज में और आयरन एज में। और फिर उसके बाद हमने पता किया कि ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन कौन-कौन सी हैं और आयरन एज सिविलाइजेशन कौन-कौन सी हैं। ठीक है, अब हम एक एक सिविलाइजेशन के बारे में पढ़ेंगे और वो भी सारी कौन सी सिविलाइजेशन है, वो हमारी ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन है, जिसमें सबसे पहले हम मेसोपोटामिया, उसके बाद मिस्र, उसके बाद चीनी और उसके बाद सिंधु घाटी की सभ्यता के बारे में एक एक करके हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले आप देख रहे हैं मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन, मेसोपोटामिया की सभ्यता। तो सबसे पहले इस सभ्यता का हमें मीनिंग पता होना चाहिए, इस सभ्यता का हमें अर्थ पता होना चाहिए कि what is the proper meaning of the Mesopotamian civilization. तो इसका मीनिंग लिखा हुआ है आपके सामने, दो नदियों के बीच का स्थान। दो नदियां हैं, एक नदी ये बह रही है, एक ये नदी बह रही है और उसके बराबर में एक ये नदी बह रही है। इन दो नदियों के बीच का जो स्थान होगा उसी को कहा गया है मेसोपोटामिया। तो अर्थ क्या बताया गया आपको? दो नदियों के बीच का स्थान, the land laying between the two rivers, दो नदियों के बीच की जगह को मेसोपोटामिया कहा जाता है। और वो दो नदियां कौन सी हैं? वो दो रिवर्स हैं, एक का नाम है दजला और दूसरी नदी का नाम है फरात, है ना। द टू रिवर्स, ये दो नदियां हैं और इन दो नदियों के बीच के स्थान को ही मेसोपोटामिया कहा जाता है। तो ये तो इसके मीनिंग की बात हो गई। अब इसमें इंपॉर्टेंट चीजें क्या-क्या हैं, तो सबसे पहले आप देख रहे हैं, सबसे पहला पॉइंट है यहाँ पर हमारा बाढ़ यानी कि फ्लड की बात हो रही है। क्योंकि देखिए भाई, दो नदियों के बीच की जगह है, है ना, दो रिवर्स हैं और उन दो रिवर्स के बीच में जो लैंड है, तो वहां अगर ज्यादा पानी आएगा, दो नदियों के बीच की जगह में दो नदियां बह रही हैं, अगर पानी का वाटर लेवल बढ़ेगा तो जाहिर बात है कि फ्लड आएगी, बाढ़ आएगी। लेकिन वहां पर बाढ़ बहुत ज़्यादा आती थी, मेसोपोटामिया के अंदर फ्लड आता था, लेकिन फ्लड के साथ में क्या होता था कि जो फर्टिलाइजर लैंड बन जाती थी वो, क्योंकि जब पानी आ रहा है तो आप देख रहे हैं कि जो भूमि है वो क्या हो रही है, उपजाऊ हो रही है, ठीक है। और जब फ्लड आता है तो फ्लड अपने साथ में क्या लेकर आता है, मिट्टी लेकर आता है, गाद लेकर आता है, इस तरीके की चीज़ें लेकर आती है। लेकिन ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं उपजाऊ होती है, फर्टिलाइज मानी जाती हैं चीज़ें। और इससे फ़ायदा मिला मेसोपोटामिया के लोगों को। फ़ायदा क्या मिला कि उनका जो एग्रीकल्चर प्रोडक्शन था, उनका जो कृषि उत्पादन था वो क्या हो गया, वो बहुत ज़्यादा अच्छा हो गया। और कृषि प्रधान सभ्यता के रूप में मेसोपोटामिया सभ्यता को जाना गया। हाँ, बाढ़ आने की वजह से यहाँ के लोगों को कुछ परेशानियाँ होती थी, कुछ दिक्कत होती थी, प्रॉब्लम्स उनको फेस करनी पड़ती थी। लेकिन इसका एक दूसरा जो पॉजिटिव पॉइंट था वो ये था कि जब एक रिवर के अंदर क्या आता है, फ्लड आता है, तो उसके साथ में आप देख रहे हैं कि जो भूमि होती है वो कहीं ना कहीं उसको इरिगेशन के लिए पानी मिलता है अच्छे से, और उसके अलावा फर्टिलाइजेशन होता है लैंड का, और इसका फ़ायदा मिलता है एग्रीकल्चर प्रोडक्शन के अंदर, क्रॉप प्रोडक्शन अच्छा हो जाता है, ये इसका बेनिफिट मिलता है। इसी तरीके की व्यवस्था मेसोपोटामिया में थी कि दो नदियों के बीच का स्थान होने की वजह से बाढ़ तो आती थी, लेकिन बाढ़ आने की वजह से जो प्रॉब्लम्स थी वो तो थी, लेकिन फर्टिलाइजेशन भी अच्छा था। इसके अलावा आप देख रहे हैं भाई वहाँ का जो स्क्रिप्ट था क्या था, स्क्रिप्ट यानी कि देखिए हम जब किसी भी भाषा को, एक तो होता है मौखिक बोलना, एक होता है किसी भी भाषा को लिखना। तो जब हम किसी भाषा को लिखकर दूसरे के सामने प्रस्तुत करते हैं तो हमें स्क्रिप्ट की आवश्यकता पड़ती है, है ना। और हर भाषा की अपनी अलग-अलग स्क्रिप्ट होती है। तो यहाँ पर बात हो रही है मेसोपोटामिया की लिपि की, यानी उसकी स्क्रिप्ट कैसी थी। तो यहाँ की जो स्क्रिप्ट होती थी वो कीलाकार होती थी, यानी कि आपने देखा होगा कि कील होती है, कील किस तरीके की होती है, नुकीली टाइप की कील होती है। इसी प्रकार के अक्षर होते थे, इसी प्रकार के वो कुछ अल्फ़ाबेट्स होते थे जो यहाँ की लिपि में पाए जाते थे और बहुत ज़्यादा संख्या में अल्फ़ाबेट्स होते थे, जिसकी वजह से क्या होता था कि उनको याद रख पाना बहुत मुश्किल था। और इसीलिए पूरी दुनिया को लिखना जो सिखाया, कहते पूरी दुनिया में लिपि का जो विकास अगर कहीं हुआ तो वो हुआ मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन के अंदर, मेसोपोटामिया की सभ्यता के अंदर। लेकिन ये बहुत आश्चर्य की बात है कि जहां जिस सभ्यता से पूरी दुनिया में स्क्रिप्ट गई वहां पर ज़्यादा लोग पढ़े लिखे नहीं थे। अब पढ़े लिखे क्यों नहीं थे वहां ज़्यादा लोग? क्योंकि जैसे मैंने अभी आपको बताया कि यहाँ की जो स्क्रिप्ट थी उसमें अल्फ़ाबेट्स की जो आ, संख्या थी, उनके जो नंबर्स थे वो बहुत ज़्यादा थे और लोग ज़्यादातर उन नंबर्स को याद नहीं रख पाते थे, जिसकी वजह से केवल कुछ ही ऐसे लोग थे जो पढ़े लिखे होते थे, बाकी लोग पढ़ लिख नहीं पाते थे। इसके अलावा ट्रेड, जैसा अभी मैंने आपको पहले बताया कि यहाँ पर भाई किसान तो थे, क्योंकि खेती करने वाले लोग हैं तो किसान तो होंगे ही, ठीक है, फार्मर्स तो थे यहाँ पर। लेकिन क्या यहाँ पर व्यापार होता था? तो व्यापार तो व्यापारी ही करेगा, तो यानी क्या क्या यहाँ पर व्यापारी वर्ग भी था, क्या यहाँ पर ट्रेडर्स भी थे? तो इसका जवाब है हाँ, यहाँ पर फार्मर्स के अलावा ट्रेडर्स भी थे, बुनकर भी थे और इसके अलावा मूर्तिकार भी थे, इस तरीके के और भी लोग थे। और ये क्या करते थे कि अपनी वस्तुओं को बनाते थे और फिर उनको व्यापार के द्वारा उनको ट्रेड करते थे, उनको दूसरे देशों के लोगों को बेच देते थे, ठीक है। अच्छा, उस समय में मुद्रा क्या रही होगी इसके बारे में कोई विशेष तो जानकारी नहीं है, लेकिन ये कहा जाता है कि व्यापार जो होता था उसमें जो प्रयोग किया जाता था वो गुड्स एक्सचेंज सिस्टम को यूज़ किया जाता था, यानी वस्तु विनिमय प्रणाली। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि एक वस्तु के बदले में दूसरी वस्तु को प्राप्त कर लेना, यानी वस्तुओं की अदला बदली। जैसे मान लीजिए कि एक व्यक्ति के पास में ए व्यक्ति है, उसके पास में गेहूं और बी व्यक्ति के पास में मान लीजिए चावल है, तो वो आपस में क्या करेंगे, अपनी आवश्यकता को पूरा करने के लिए, अपनी नीड को कंप्लीट करने के लिए क्या करेंगे कि एक दूसरे के साथ में गुड्स एक्सचेंज करेंगे, अपनी अपनी वस्तुओं को वो अदला बदली कर लेंगे। इसको गुड्स एक्सचेंज सिस्टम या वस्तु विनिमय प्रणाली कहते हैं और यही प्रणाली मेसोपोटामिया के अंदर थी, ठीक है। लोग क्या करते थे, व्यापार करते थे और अन्य जो व्यापारी आते थे उनको अपना सामान, अपना माल बेचते थे और वस्तु विनिमय का भी प्रमाण मिलता है। इस तरीके के एविडेंस मिलते हैं कि लोग वहां पर वस्तुओं की अदला बदली किया करते थे, एक्सचेंज करते थे वस्तुओं को। इसके अलावा वहां के लोगों का धार्मिक विश्वास क्या था, वहां के जो लोग थे वो अनेक प्रकार के देवताओं की पूजा किया करते थे, बहुदेवतावादी है ना, बहुत सारे जो गॉड्स थे उनकी वो आराधना किया करते थे।
उनकी पूजा किया करते थे, उनमें बिलीव किया करते थे। विशेषकर आप देखोगे कि उसमें एक गॉड था जिसको कहा जाता है सूर्य देवता, यानी कि जिसको आप कहते हैं सन गॉड, ठीक है। इसके अलावा आपका मून गॉड था जिसको कहा जाता है कि चंद्रदेव। इसके अलावा प्रेम की देवी थी, समझ रहे हैं। और इसके अतिरिक्त आपका एक था वायु देवता। ये वहाँ के प्रमुख देवता रहे, ये वहाँ के प्रमुख गॉड्स थे जिनकी वो आ, पूजा किया करते थे, वर्शिप जिनका वो किया करते थे। तो आप देख रहे हैं कि ये सभ्यता हमने अभी आपके साथ में डिस्कस की है, Mesopotamian civilization, the major points, ठीक है, आपके साथ में मैंने डिस्कस किए हैं। फ्लड है, स्क्रिप्ट है, trade and the religious belief, ठीक है। The all are the important points of the Mesopotamian civilization. So now next civilization is the Egyptian civilization, यानी कि मिस्र की सभ्यता। ये हमारी दूसरी सभ्यता है, ठीक है। लेकिन ये आपको याद रखना है, ये आपको नहीं भूलना है कि ये जो सभ्यताएँ हम पढ़ रहे हैं, जिनके बारे में हम स्टडी कर रहे हैं, the all are the civilization belong to the bronze age civilizations, ठीक है। And we have discussed about the Mesopotamian civilization and then Egyptian civilization, यानी मिस्र की सभ्यता है। यहाँ आपका लिखा है कि नील नदी का तट। नील नदी आपको पता है कि विश्व की सबसे लंबी नदी है, the longest river in the world, और वो है नील रिवर। अब ये जो नील रिवर है, इसी नदी के मुहाने पर, इसी नदी के तट पर, इसी नदी के बैंक पर एक सिविलाइजेशन थी जो काफ़ी फली फूली थी, और इस सिविलाइजेशन का नाम है Egyptian civilization. The Egyptian civilization, another civilization across in Egypt along the river Nile. ये जो रिवर नील है, इसी नदी के पास में ही एक सभ्यता अपने अस्तित्व में थी, वो फल फूल रही थी और उसका नाम इजिप्टियन सिविलाइजेशन था। और इस सभ्यता में जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं वो हैं सबसे पहले आपका फ्लड यानी कि बाढ़, क्योंकि देखिए नदी के किनारे पर अगर सभ्यता है और अगर आपको पता है कि रेनी सीजन है, अगर बारिश अगर आती है तो वाटर लेवल ऊपर होगा और वाटर लेवल ऊपर होने से फ्लड आ जाएगा। तो यहाँ के लोगों को फ्लड का सामना करना पड़ता था, ये प्रॉब्लम फेस आउट करनी पड़ती थी, ठीक है। लेकिन इसका भी बेनिफिट, जैसे मैंने आपको यहाँ भी बताया है मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन में, कि इसका भी एक बेनिफिट भी होता है कि जो लैंड होता है वो उसको फर्टिलाइजेशन मिलता है, ठीक है, और इरिगेशन के लिए पानी की कोई कमी नहीं होती अगर आप नदी के पास में हैं। तो ये सभ्यता तो नदी के पास में थी, तो यहाँ पर इरिगेशन के लिए पानी की कमी नहीं थी, एग्रीकल्चर अच्छा था। लेकिन प्रॉब्लम क्या थी कि कई बार वहाँ पर फ्लड आ, यानी कि बाढ़ आ जाती थी, ठीक है। और बाद में आप देखेंगे कि इजिप्टियन सिविलाइजेशन जो है आपका, यहाँ में जो लोग रहते थे उन्होंने बाद में बाढ़ को कंट्रोल करना यानी फ्लड कंट्रोल करना उन्होंने सीख लिया था, बाढ़ को नियंत्रित करना उन्होंने सीख लिया था। इसके अलावा आप देख रहे हैं यहाँ पर शासन कैसा होता था, कौन लोग यहाँ पर शासन करते थे, तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पर शासन राजाओं के द्वारा किया जाता था। जो किंग होते थे वो यहाँ पर राज किया करते थे और राजाओं के द्वारा शासन को चलाया जाता था। लेकिन जो किंग होता था वो अकेला नहीं होता था शासन चलाने वाला। जो राजा होता था उसकी हेल्प के लिए कुछ ऑफिसर्स होते थे, मिनिस्टर्स होते थे, है ना, कुछ अधिकारी और कुछ मंत्री होते थे जिनकी सहायता से जो राजा होता था, जो किंग होता था, वो रूल किया करता था, शासन को चलाया करता था। और यहाँ एक बात और लिखी है कि जो इजिप्टियन सिविलाइजेशन है, मिस्र की सभ्यता है, वहाँ पर जो राजा होते थे उनके लिए एक वर्ड का यूज़ किया जाता था, फराओ। यहाँ के शासकों को फराओ वर्ड के नाम से भी जाना जाता था, ठीक है, समझ रहे हैं। फराओ जो शब्द है वो वहाँ के शासकों के लिए प्रयोग किया जाता था। इसके अतिरिक्त यहाँ की लिपि कैसी थी, मिस्र की लिपि, तो मिस्र की लिपि जो थी वो चित्राकार थी। चित्राकार मीन्स कोई पिक्चर बनाई और पिक्चर बनाकर कुछ ना कुछ मैसेज देने की उससे कोशिश की जाती थी। जैसे आज हम शब्दों के माध्यम से, किसी वर्ड के माध्यम से लिपि के द्वारा समझाते हैं, लेकिन वहाँ उस समय जो लिपि थी, ऐसा तो हम नहीं कह सकते कि लिपि कोई नहीं थी, स्क्रिप्ट नहीं थी, स्क्रिप्ट थी लेकिन वो किस पर बेस्ड थी, पिक्चर्स पर। पिक्चर बनाई जाती थी, चित्र बनाए जाते थे, चित्रात्मक स्क्रिप्ट थी वहाँ की। चित्रों को बनाकर कुछ ना कुछ उससे संदेश या मैसेज दिया जाता था। इस प्रकार की लिपि वहाँ होती थी। इसके अलावा इस सभ्यता की एक जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो पूरे विश्व में फेमस है, विख्यात है, उसका नाम है पिरामिड। यहाँ के जब शासक होते थे और उनकी मृत्यु हो जाती थी तो क्या करते थे वो लोग कि किंग की डेथ हो जाने पर उसकी जो डेड बॉडी होती थी उसको एक ताबूत के अंदर, एक बॉक्स के अंदर रखते थे और उसको दफनाने के बाद में उसके ऊपर एक बहुत विशाल एक आकृति बना दी जाती थी, एक स्ट्रक्चर उसके ऊपर बना दिया जाता था जिसका नाम आ, कहा जाता है कि पिरामिड उनको कहा जाता है। पिरामिड शैली में उनको बनाया जाता था, इसीलिए इसको पिरामिड कहते हैं। और आप सबको पता है कि मिस्र के अंदर विश्व के सबसे प्राचीन पिरामिड हैं जो फेमस हैं, तो ये पिरामिड की वजह से भी दुनिया के अंदर जानी जाती है इजिप्टियन सिविलाइजेशन, ठीक है। इसके अलावा आप देख रहे हैं कि चीनी सभ्यता, चाइनीज सिविलाइजेशन, ये बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट सिविलाइजेशन है क्योंकि इंडिया के पास में ही ये सिविलाइजेशन फल फूल रही थी, ठीक है। आप सबको पता है कि China is a neighbour nation of India और भारत के पड़ोस में ही एक बहुत प्राचीन सभ्यता, ब्रोंज एज सिविलाइजेशन की सभ्यता थी जो चाइनीज सभ्यता है। इसके विषय में हम डिस्कस कर लेते हैं। ये सभ्यता हुआंग हो नदी के तट पर फली फूली। चीन के अंदर ये बहुत सारी नदियां प्रवाहित होती हैं, बहुत सारी रिवर्स हैं जो फ्लो कर रही हैं चाइना के अंदर, और उन्हीं में से एक इम्पॉर्टेंट रिवर है जिसका नाम है Huang Ho river. The Chinese civilization grow up in the Huang Ho river valley in north China. ये चाइना में तो है, लेकिन चाइना में भी कहाँ पर फल फूल रही है? नॉर्थ चाइना में।
जो उत्तरी चाइना है वहाँ पर ये सभ्यता फल फूल रही थी और नदी का नाम था हुआंग हो रिवर। आप एक बात इस के अंदर आप कॉमन एक पॉइंट है जिसको आप महसूस कर रहे होंगे कि भाई देखिए यहाँ पर मेसोपोटामिया सभ्यता है वो भी नदी के पास में है, इजिप्टियन सिविलाइजेशन है वो भी नदी के पास में है, चाइनीज सिविलाइजेशन है वो भी नदी के किनारे पर है। तो ये कॉमन बात है कि जो भी आ, आप देखेंगे एंशिएंट वर्ल्ड के अंदर जो भी सिविलाइजेशन ग्रो हुई हैं वो सब कहीं ना कहीं नदियों के किनारों पर ही हुई हैं। उनके उत्थान में या उनके विकास के अंदर, उनके डेवलपमेंट में कहीं ना कहीं रिवर का जो रोल रहा है वो इम्पोर्टेंट रहा है। तो यहाँ आप देख रहे हैं कि Huang Ho river valley in north China, यहाँ पर ये सभ्यता अपने अस्तित्व में आई। यहाँ सबसे पहले आप देख रहे हैं फर्स्ट पॉइंट सांग शासन, सांग रूलर। यहाँ पर शासन किनका था? सांग शासकों का यहाँ पर शासन चला करता था। और जब सांग शासकों का यहाँ पर शासन था तो उस युग को कहा जाता था ब्रॉन्ज एज, ठीक है, उसको ब्रॉन्ज एज के नाम से जाना जाता था, यानी कांस्य युग के नाम से जाना जाता था। उसके बाद में यहाँ पर एक नया शासक आया और नए शासक का नाम था चाऊ। तो चाऊ ने क्या किया? चाऊ ने शांग शासन का अंत कर दिया, यानी इसको उखाड़कर वहां से फेंक दिया, इस शासन का अंत कर दिया और देन उसके बाद में चाऊ शासन करने लगा। लेकिन डिफरेंस क्या है कि शांग शासन का जो समय था उसको ब्रॉन्ज एज कहा जाता है, जबकि चाऊ शासन का कहा जाता है आयरन एज। ये डिफरेंस है इन दोनों के बीच में। इसके अतिरिक्त यहाँ लिखा है चिन, एक नया राजा यहाँ पर आया चिन, 221 ईसा पूर्व में ये शासक बना। Qin became new ruler in 221 BC। ये 221 ईसा पूर्व में चीन का शासक बना था। और इसके अलावा आप देख रहे हैं हान वंश, उसके बाद में लास्ट में आप देख रहे हैं कि हान वंश का शासन आया, हान डायनेस्टी का शासन आया और इसने चीन के ऊपर शासन किया। अब चीन के अंदर आप देखोगे भाई कि चीन के जो सामंत होते थे, जो लैंडलॉर्ड हुआ करते थे, उनके बीच में क्या होता था? स्ट्रगल होता था, आपस में संघर्ष करते थे, लड़ाइयाँ करते थे। इसीलिए अपने प्रोटेक्शन के लिए, अपनी सुरक्षा के लिए वो क्या करते थे? वो दीवारें बनाते थे, जो किले वो बनाया करते थे, जो दुर्ग फोर्ट जो वो बनाते थे, उन फोर्ट को सेफ करने के लिए या फिर वो अपने प्रोटेक्शन के लिए उन किलों के आसपास ऊंची ऊंची दीवारों को कंस्ट्रक्ट करते थे, उनको बनाया करते थे। चीन के बारे में आप एक बात जानते हैं कि चीन में क्या है, the great wall of China, क्योंकि जो चंगेज़ खान वगैरह या आदि इस तरीके के जो शासक होते थे मंगोल के, वो आक्रमण किया करते थे चीन के ऊपर, इसलिए चीन के शासकों ने अपने आ, सुरक्षा के लिए, अपनी सेफ्टी के लिए एक दीवार का निर्माण कराया जिसको कहा गया the great wall of China. आइए अब हम अपनी नेक्स्ट जो सिविलाइजेशन है इंडस वैली सिविलाइजेशन, इसके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। ठीक है, इसके दो नाम हैं, the two name of the Indus valley civilization, number one the Indus valley civilization, number two the Harappan civilization. ठीक है, लेकिन इसमें एक क्वेश्चन बनता है कि इसको हम हड़प्पन सिविलाइजेशन क्यों कहते हैं, क्यों इसको हड़प्पन सिविलाइजेशन कहना चाहिए। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ सबसे पहले कि एक सभ्यता जो हड़प्पन सिविलाइजेशन है वो माइनिंग का जो काम शुरू हुआ, यानी उत्खनन का जो काम शुरू हुआ, वो पाकिस्तान वाला जो पंजाब है, देखिए एक पंजाब इंडिया में है और एक पंजाब पाकिस्तान में है, दो पंजाब हैं, और जो पाकिस्तान वाला पंजाब है वहीं पर एक स्थान है हड़प्पा, और यहीं पर माइनिंग का यानी ज़मीन को खोदने का काम शुरू हुआ और इस तरीके के एविडेंस, इस तरीके के साक्ष्य मिले कि विश्व के अंदर एक प्राचीनतम सभ्यता इस जगह पर मौजूद है और उस सभ्यता का नाम इसीलिए हड़प्पा सभ्यता कह दिया गया या हड़प्पा सभ्यता उसको कहा गया। इसका दूसरा नाम इंडस वैली सिविलाइजेशन इसलिए है क्योंकि सिंधु नदी के आसपास के क्षेत्रों में ये सभ्यता फल फूल रही थी, इसीलिए इसको इंडस वैली सिविलाइजेशन भी कहा जाता है। ठीक है, तो इस सभ्यता की प्रमुख बातें क्या हैं, तो सबसे पहले आप देख रहे हैं कि सभ्यता का जो पहली इंपॉर्टेंट बात है वो है यहाँ के मेजर प्लेसेस कौन-कौन से, कहाँ-कहाँ ये सभ्यता फैली। तो हड़प्पा सभ्यता कोई छोटी सभ्यता नहीं थी। हड़प्पा सभ्यता का विकास जो है वो भारत में और पाकिस्तान दोनों देशों में फैला हुआ है। हालांकि जब भारत और पाकिस्तान का बंटवारा नहीं हुआ था उस समय ये पूरी हड़प्पा सभ्यता इंडिया में ही मानी जाती थी, लेकिन पार्टीशन के बाद, ठीक है, after the partition of India, तो उसके बाद क्या हुआ कि कुछ जो प्लेसेस थे इस सिविलाइजेशन के वो पार्टीशन में पाकिस्तान के पास चले गए, लेकिन आ, कुछ प्लेसेस आज भी इंडिया में मौजूद हैं जिसमें कालीबंगन है, लोथल है, बनावली है, धोलावीरा है। कालीबंगन जो अभी मैंने बताया आपको ये रोपड़ में पड़ता है। आ, तो इस तरीके की जो चीज़ें हैं ये चीज़ें मैंने आपको बताई हैं। ठीक है, तो इस ये मेजर प्लेसेस हैं, किसके हैं ये हड़प्पा सभ्यता के प्लेसेस हैं जहाँ तक ये सभ्यता फल फूल रही थी या जहाँ ये सभ्यता फैली थी।
इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन मैप में भी आ जाते हैं। वो कई बार मैप देकर ये भी आपसे प्रश्न कर सकते हैं कि भाई हड़प्पा सभ्यता के स्थलों को आप मैप में दर्शाइए, ठीक है। मैप में आपको बताना पड़ता है मानचित्र के अंदर कि लोथल कहाँ पर है, धोलावीरा कहाँ पर है, कालीबंगन कहाँ पर है, बनावली कहाँ पर है, ठीक है। इस तरीके की चीज़ों को मैप में भी आपसे पूछा जा सकता है। इसके अलावा बेटा ये जो सभ्यता पूरी दुनिया में फेमस थी वो इसलिए फेमस थी क्योंकि यहाँ की जो टाउन प्लानिंग थी बहुत ही शानदार थी। टाउन प्लानिंग कैसे इन लोगों ने की, मकान बना रहे हैं और मकान एक नक्शे से बना रहे हैं। आज के समय में भी आप देखोगे कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो जब अपने आ, मकान को बनाते हैं, जब अपने घर को बनाते हैं तो उसका वो कोई नक्शा तो नहीं बनवाते, लेकिन उस समय के लोग जो है आ, कहा जाता है कि एक नक्शा बाकायदा एक होता था जिसके हिसाब से वो अपने मकानों को बनाया करते थे। कुछ मकान एक मंजिला थे, कुछ मकान दो मंजिला थे और हर घर के अंदर आप देखेंगे स्नानागार थे। स्नानागार का मतलब जिसको हम बाथरूम कह सकते हैं। हर घर में यहाँ पर बाथरूम भी मिले हैं इस सभ्यता में। विशेषकर आप देखोगे मोहनजोदड़ो जो यहाँ का एक बहुत ही फेमस एक प्लेस है, जो अब तो खैर पाकिस्तान में है, लेकिन उस समय ये सब इंडिया में ही था जैसे बताया है। तो वहाँ पर कुएं भी मिले हैं, सात सौ कुएं मिले हैं, सड़कें भी मिली, सड़कें चौड़ी चौड़ी थी, नाइन्टी डिग्री के कोण पर एक दूसरे को काटती थी। ग्रिड पद्धति, जो ग्रिड एक सिस्टम था उस पर बेस थी यहाँ की सड़कें, नालियाँ थी पानी के निकलने के लिए और उन नालियों को ढककर भी रखा जाता था और उनकी नियमित सफाई भी की जाती थी। तो यहाँ का जो टाउन प्लानिंग था बहुत अच्छा था, यहाँ के मकान काफ़ी अच्छे माने गए हैं और इस तरीके के अवशेष मिले हैं हमारे इतिहासकारों को। हालांकि हड़प्पा सभ्यता के विषय में अभी हमें बहुत सारी जानकारियाँ प्राप्त नहीं हो पाई हैं, क्योंकि हड़प्पा सिविलाइजेशन की स्क्रिप्ट को अभी हमारे जो इतिहासकार हैं, जो भी हिस्टोरियन हैं हमारे, वो अभी उसको रीड नहीं कर पाए हैं। अभी वो सक्सेसफुल तरीके से उसको पूरी तरह से नहीं समझ पाए हैं, अंडरस्टैंडिंग नहीं है अभी इसकी स्क्रिप्ट को लेकर, जिसकी वजह से भी बहुत सारी बातें इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में क्लियरली तो नहीं की जा सकती, लेकिन हाँ उसके बारे में कुछ जानकारियाँ जो मिली हैं उससे ही सभ्यता के बारे में कुछ बताया जा सकता है। यहाँ पर आप देख रहे हैं यहाँ के लोगों का रिलीजियस बिलीव कैसा था। तो यहाँ के जो लोग थे मातृ देवी की पूजा करते थे। मातृ देवी यहाँ की एक महत्वपूर्ण देवी मानी गई जिसकी ये पूजा किया करते थे। इसके अलावा कुछ और ऐसे एविडेंस वगैरह मिले हैं जिससे ये पता चलता है कि यहाँ के लोग अन्य देवताओं की भी पूजा किया करते थे। एक योगी मिला है जो साधना कर रहा है, उसके इधर उधर एनिमल्स हैं जो घूम रहे हैं, तो कहा जाता है कि वो शायद पशुपति है, पशुपति उसको कहा गया है कि शायद लोग पशुपति की भी पूजा करते थे। अच्छा, इसके अलावा एक वहाँ मोहर मिली है जिसके अंदर स्त्रियों को पेड़ों की भी पूजा करते हुए दिखाया गया है।
इनका एक धार्मिक विश्वास और था जो बहुत इंपॉर्टेंट था, रीबर्थ में बिलीव करते थे, यानी कि मरने के बाद हमारा पुनर्जन्म होगा, इस तरीके का रीबर्थ वाला जो बिलीव था वो यहाँ के लोगों में था इंडस वैली सिविलाइजेशन के अंदर। इसीलिए ये क्या करते थे कि ये जब कोई व्यक्ति डेड हो जाता था तो उसको ये दफनाते थे, है ना, दाह संस्कार में ये जलाते नहीं थे बॉडी को, ये दफनाते थे। और जब वो दफनाते थे तो क्या करते थे, उसके साथ में जो इम्पोर्टेंट जो उसकी इस्तेमाल की चीज़ें हुआ करती थी, जैसे मान लो कोई व्यक्ति मरा और उसकी जो भी उपयोगी वस्तुएँ हैं, जो भी उसके लिए यूज़फुल जो थिंग्स थी, उन सारी चीज़ों को वो उसी के साथ में दफन कर देते थे कि अगर इसका रीबर्थ होगा तो ये सारी चीज़ें इसको प्राप्त हो जाएंगी और इसका वो अपने रीबर्थ वाले जो इसका जन्म होगा उसमें वो उसका इस्तेमाल कर सकता है। इसके अलावा व्यापार, ट्रेड भी ये लोग किया करते थे। इस तरीके के भी एविडेंस मिले हैं कि मेसोपोटामिया के लोगों के साथ में इंडस वैली सिविलाइजेशन के एक ट्रेड रिलेशन थे, है ना। The trading relations between the Indus Valley civilization and the Mesopotamian civilization. हम ऐसा इसलिए कह सकते हैं क्योंकि एक पॉट होता था, विशेष प्रकार का वो पॉट होता था जिसको मृतभांड कहा जाता है, और इस तरीके का मृतभांड जो होता था वो बनाया कहाँ जाता था, उसका निर्माण किया जाता था इंडस वैली सिविलाइजेशन में, बट वो मिला कहाँ पर है, मिला है वो मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन में। तो इससे हमारे हिस्टोरियन जो हैं, जो हमारे इतिहासकार हैं, वो क्या कहते हैं, वो कहते हैं कि इंडस वैली सिविलाइजेशन का तो चलो वहाँ पर कोई एविडेंस मिल गया, लेकिन मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन का नहीं मिला। इसका मतलब वो कहते हैं कि वहाँ से कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ आती होगी, कोई खाने पीने वाली चीज़ आती होगी। अब खाने पीने वाली चीज़ तो इतने लंबे समय तक संरक्षित नहीं रह सकती, वो प्रोटेक्टिव नहीं रह सकती इतने लंबे टाइम तक, इसीलिए शायद वो क्या हो गई, इसलिए वो नष्ट हो गई, डिस्ट्रॉय हो गई, है ना। लेकिन मृतभांड तो लंबे समय तक रह सकते हैं, इसीलिए इंडस सिविलाइजेशन में जिस तरीके के, जिस डिज़ाइन के पॉट बनाए जाते थे, इस तरीके के पॉट मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन में मिले हैं। तो ये चार सिविलाइजेशन हमने डिस्कस की हैं। सबसे पहले आपने ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन के बारे में पढ़ा, ठीक है। सबसे पहले मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन, उसके बाद Egyptian civilization, Chinese civilization and Indus Valley civilization. इसके अलावा जो दूसरी हमारी सभ्यता है लोह युगीन सभ्यता है, जिसके अंदर यूनानी सभ्यता, रोमन सभ्यता और ईरानी सभ्यता। तो आइए एक एक करके हम इन सभ्यताओं के बारे में जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। Greek civilization, Roman civilization and the Persian civilization, ठीक है। और the all civilization belong to the iron age civilization, ठीक है। तो सबसे पहले first of all we will discuss about the Greek civilization. तो सबसे पहले we will discuss about the Greek civilization. तो सबसे पहला पॉइंट इसका क्या है ग्रीक सिविलाइजेशन का, नगर राज्यों का विकास। तो सबसे पूरे विश्व के अंदर अगर सबसे पहले कहीं पर नगर राज्यों का विकास हुआ है, सिटी स्टेट डेवलप हुई हैं, सिटी स्टेट डेवलपमेंट हुआ है, तो सबसे पहले वो विकास जो हुआ है वो हुआ है हमारा कहाँ पर? ग्रीक सिविलाइजेशन, या हम इसको यूनानी सभ्यता कह रहे हैं। ठीक है, इसके अंदर सबसे पहले छोटे-छोटे नगर राज्य जो आधुनिक राज्य कहे जाते हैं, दुनिया में आज विश्व के अंदर आधुनिक राज्य हैं, आज मॉडर्न स्टेट हैं, लेकिन इन मॉडर्न स्टेट की जो शुरुआत हुई वो कहाँ से हुई? तो सबसे पहले नगर राज्यों का जो विकास हुआ, जो सिटी स्टेट डेवलपमेंट हुआ है, वो इसी यूनानी सभ्यता के अंदर हुआ है। इसके अलावा जो एक यहाँ पर बहुत सारे नगर राज्य थे, लेकिन जो सबसे पहले आप देख रहे हैं कि यहाँ जो एक महत्वपूर्ण नगर राज्य है वो आपका है एथेंस। एथेंस एक महत्वपूर्ण यहाँ का राज्य हुआ करता था। इसके अलावा भी अदर भी कुछ स्टेट यहाँ पर थे, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण यदि राज्य की हम बात करें, सबसे महत्वपूर्ण यदि कोई स्टेट था तो वो स्टेट था एथेंस। ठीक है, नगर राज्यों का विकास यहाँ पर हुआ, सिटी स्टेट डेवलपमेंट सबसे पहले यूनानी सभ्यता ग्रीक सिविलाइजेशन में हुआ। अनेक राज्य थे, अनेक राज्य हुआ करते थे, but the Athens a famous city, जो एथेंस हुआ करता था वह यहाँ का सबसे प्रसिद्ध राज्य हुआ करता था। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पर जो एथेंस जो यहाँ का फेमस सिटी था, यहाँ पर धनी लोग रहा करते थे, लेखक रहा करते थे, चिंतक थे, कलाकार और दार्शनिक, ये सब एथेंस वासी हुआ करते थे। रिच पीपल थे यहाँ पर, राइटर भी थे, थिंकर थे, आर्टिस्ट थे और फिलोसोफर्स। ठीक है, were citizen of the Athens, ये सभी जो थे ये एथेंस के नागरिक होते थे, एथेंस में ये निवास करते थे। इसके अलावा जो अन्य पॉइंट आपके सामने लिखा है वो लिखा है प्लेटो, अरस्तु, सुकरात, हेरोडोटस, ये प्रसिद्ध विचारक ये कहाँ पर पाए गए, ये कहाँ के थे, ये कहाँ से बिलोंग करते थे। प्लेटो था, इसके अलावा आपका एरिस्टोटल, सुकरात, हेरोडोटस। हेरोडोटस को क्या कहते हैं? Herodotus was the father of the history, ये इतिहास का पिता था। ठीक है, इतिहास का पिता इसको कहा जाता है हेरोडोटस। और इसका जन्म भी कहाँ पर हुआ? इसका जन्म भी यहीं ग्रीक सिविलाइजेशन यूनानी सभ्यता में हुआ। इसके अलावा सुकरात, सुकरात के अतिरिक्त आपने अरस्तु का नाम बहुत बार सुना होगा पॉलिटिकल साइंस में। एरिस्टोटल इसका दूसरा नाम है, ये अंग्रेजी में इसको कहते हैं एरिस्टोटल। इसको कहते हैं the father of the political science. ठीक है, the father of the political science is the Aristotle and the Aristotle belong to the Greek civilization. ठीक है, द Famous book, the title of the book is the Politics written by the Aristotle. ठीक है, एक प्रसिद्ध ग्रंथ जो अरस्तु के द्वारा लिखा गया जिसका नाम है राजनीति, इस ग्रंथ का लेखक भी अरस्तु है। ठीक है, तो इसके अलावा आप देखें प्लेटो, प्लेटो क्या था? Plato was the teacher of the Aristotle, यानी कि जो प्लेटो है वो अरस्तु का गुरु था। ठीक है, तो ये सारे जो लोग हैं, ये सारे लोग भी इसी ग्रीक सभ्यता में पाए गए हैं। इसके अलावा यहाँ एक चौथा महत्वपूर्ण बिंदु आपके सामने लिखा हुआ है, 776 बीसी यानी कि 776 ईसा पूर्व में ओलंपिक गेमों की जो शुरुआत हुई, ठीक है, ओलंपिक गेम बिगिन, ठीक है, कहाँ पर हुए ये, कहाँ पर स्टार्ट माने जाते हैं? इसी यूनानी सभ्यता में इसकी शुरुआत मानी जाती है। आपको पता है कि जो ओलंपिक गेम है विश्व में आज भी खेले जाते हैं, ठीक है, और प्रत्येक चार वर्षों में ओलंपिक गेमों का आयोजन किया जाता है। अभी 2020 में ओलंपिक गेम होने वाले थे एथेंस के, जो शुरुआत जहाँ से हुई एथेंस से इसकी, वो ओलंपिक गेम अभी 2020 में होने वाले थे हमारे जापान की राजधानी टोक्यो में, लेकिन कोरोना महामारी के कारण 2020 में ओलंपिक गेम शुरू नहीं हो पाए और उसकी वजह से 2021 तक इनको स्थगित कर दिया गया और 2021 में टोक्यो के अंदर अभी-अभी ओलंपिक गेमों का शुभारंभ हुआ था। ठीक है, तो ये ओलंपिक गेमों की शुरुआत भी इसी ग्रीक सिविलाइजेशन में हुई। तो इसके महत्वपूर्ण पॉइंट हम पढ़ चुके हैं। अब हमारा जो नेक्स्ट सिविलाइजेशन है जिसके ऊपर हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है रोमन सिविलाइजेशन, रोमन साम्राज्य। रोम नगर इटली की टाइबर नदी के तट पर बसा है। Roman civilization setup Tiber river, Tiber river के किनारे पर एक महत्वपूर्ण सिविलाइजेशन था जिसको रोमन सिविलाइजेशन के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, और टाइबर नदी इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा सा आप याद रखना। कई बार एमसीक्यू या वन मार्क्स वाले क्वेश्चन आते हैं तो उसमें इस तरीके के क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं और फिर हम उसको ध्यान से नहीं पढ़ते, तो जिसकी वजह से हमारा वो प्रश्न छूट जाता है। और होता बहुत साधारण है, बहुत एक कॉमन क्वेश्चन होता है वो, लेकिन क्योंकि हम कई बार उन चीज़ों को थोड़ा सा कॉन्सेंट्रेट के साथ में नहीं देखते हैं, जिसकी वजह से वो प्रश्न परीक्षा में आता है और फिर वो हमसे क्या हो जाता है, फिर हम स्किप करते हैं उसको। तो यहाँ देख लीजिए भाई, यहाँ सबसे पहला पॉइंट है रोमन सिविलाइजेशन का, वो है सीनेट। सीनेट क्या है? एक शासन करने वाली संस्था थी सीनेट, और सीनेट में जो सदस्य होते थे, जो प्रतिनिधि होते थे, उनको सीनेटर कहा जाता था। और सीनेट में जो सदस्य होते थे वो वृद्ध लोग होते थे, बुजुर्ग लोग होते थे, जिनको इसका सदस्य बनाया जाता था, एक रिप्रेजेंटेटिव या प्रतिनिधि के रूप में इसमें शामिल होते थे ये सीनेटर, और वो बुजुर्ग लोग हुआ करते थे। शासन करने वाली एक संस्था ये सीनेटर हुआ करती थी, जिसके द्वारा शासन चलाया जाता था। शासन संबंधी कार्य करने का दायित्व या जिम्मेदारी इसी सीनेट की हुआ करती थी। ठीक है, इसके अतिरिक्त आप देखेंगे वहाँ का जो समाज था रोमन साम्राज्य का, वो थ्री क्लास यानी कि तीन वर्गों में डिवाइडेड था। ठीक है, the society of the Roman civilization divided in the three class. Number one आपका पैट्रिशियंस थे, number two plebeians and number three स्लेव्स यानी कि कुलीन वर्ग, आमजन और गुलाम। अब ये जो ऊपर वाले दो वर्ग आप देख रहे हैं, इनको विशेष अधिकार प्राप्त नहीं, इनको विशेष अधिकार प्राप्त होते थे, ठीक है, इनको जन्मजात विशेष अधिकार दिए जाते थे। और जो तीसरा वाला वर्ग आप देख रहे हैं, गुलामों का वर्ग, ज्यादातर जो कार्य होते थे, चाहे वो घर के काम हो, चाहे वो खेतों के काम हो, जंगलों के काम हो, इस प्रकार के जो भी कार्य कराए जाते थे वो इन स्लेव से ही कराए जाते थे। जो गुलाम थे वो रोमन साम्राज्य में महत्वपूर्ण माने जाते थे। कहा जाता है कि यहाँ की जो व्यवस्था है उसमें गुलामों की जो भूमिका थी वो बहुत ही मुख्य भूमिका हुआ करती थी। कहते हैं कि पूरी तरह से यहाँ की व्यवस्था कहीं ना कहीं डिपेंड किसके ऊपर थी, इसी स्लेव सिस्टम के ऊपर या इसी गुलाम व्यवस्था के ऊपर पूरी सिस्टम को निर्भरता थी इसकी, ठीक है, ये पूरी तरह से इस पर डिपेंडेंट थी और इनको कोई विशेष अधिकार प्राप्त नहीं होता था और इनको जो काम दिए जाते थे वो विदाउट एनी सैलरी यानी कि बिना किसी वेतन के इनसे कार्य कराया जाता था। और किस प्रकार के कार्य कराए जाते थे वो मैंने आपको अभी बताया, जैसे कि घरेलू वर्क होते थे, जैसे कि आपके जंगल से संबंधित या खेतों से संबंधित काम होते थे। कई बार तो क्या होता था कि अगर युद्ध होता था और युद्ध में सैनिकों की कमी पड़ जाती थी तो इन स्लेव को उन युद्धों के अंदर भी प्रयोग किया जाता था, लड़ाका के रूप में, एक सोल्जर के रूप में इनका इस्तेमाल किया जा सकता था। इसके अलावा रोमन साम्राज्य के बारे में कहा जाता है कि एक ये साम्राज्य इतना बड़ा साम्राज्य था कि इसको महासाम्राज्य भी यदि कहा जाए तो भी गलत नहीं होगा, क्योंकि ये साम्राज्य तीन कॉन्टिनेंट में, तीन महाद्वीपों में इसका विस्तार था, ये फैला हुआ था, तीन महासाम्राज्यों में ये फैला था। तो सबसे पहले आप देखेंगे कि जो ये हमारा एम्पायर था ये तीन कॉन्टिनेंट को कवर कर रहा है। The empire covered the three continent. और वो कॉन्टिनेंट कौन कौन से हैं आपको तो पता ही है कि हमारे जो टोटल कॉन्टिनेंट हैं वो हमारे सेवन हैं, ठीक है। उसी में से तीन कॉन्टिनेंट के अंदर ये रोमन साम्राज्य अपना जो था अपने आप को कवर किए हुए था। तो सबसे पहले आप देख रहे हैं एशिया, इसके अलावा आपका अफ्रीका एंड तीसरे नंबर पर आपका यूरोप, ठीक है, द थ्री कॉन्टिनेंट, ठीक है, कवर्ड बाय द आपका रोमन सिविलाइजेशन। ये सिविलाइजेशन इन तीनों क्षेत्रों में फैली हुई थी। क्लियर है? तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो रोमन साम्राज्य है ये एक बहुत बड़ी सिविलाइजेशन थी, तीन महा सिविलाइजेशन इसको कहा जा सकता है। कॉन्टिनेंट में फैली हुई थी, तीन कॉन्टिनेंट थे, तीन वर्गों में यहाँ विभाजित थी यहाँ का जो सोसाइटी थी। और तीसरे नंबर पर आपको यहाँ पर बताया गया था सीनेट। सीनेट में जो वृद्ध लोग होते थे, बुजुर्ग लोग होते थे, सीनियर सिटीजन होते थे, वो इसमें शामिल किए जाते थे, उनको सीनेटर कहा गया है। इसके अलावा आप यहाँ देख रहे हैं ईरानी सभ्यता, ईरानी सभ्यता की बात होगी यानी कि पर्शियन सिविलाइजेशन इसको कहा जाता है। तो सबसे पहली इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यह बताई गई है कि यहाँ का जो समाज था ईरानी सभ्यता में, पर्शियन सिविलाइजेशन में, ये कबीलों में बटा हुआ था। आर्यन कबीले होते थे, आर्यन कम्युनिटीज होती थी और छोटे-छोटे कबीलों में, छोटे-छोटी कम्युनिटीज में यहाँ के लोग निवास करते थे।
और ये जो कबीले थे इनको भी दो भागों में डिवाइड किया गया है। एक आप देख रहे हैं मिडीज, मिडीज इनको कहा गया है, और ये कहाँ रहते थे? ईरान में तो थे, लेकिन ईरान का जो पश्चिम वाला हिस्सा था, जो वेस्ट वाला जो पार्ट था, यहाँ पर जो जनजाति, जो कम्युनिटी निवास करती थी, जो रहती थी, उसको मिडीज कहा गया। और दूसरी तरफ आप देख रहे हैं कि दूसरा वाला जो क्षेत्र था जिसको कहा गया है कि south east part of the Persian civilization, यहाँ पर जो जनजाति रहती थी, यहाँ पर जो कम्युनिटी रहती थी, उसको कहा गया Persian. The Persian community lived in the south east part of the Persian civilization. ठीक है, तो यहाँ पर जो कम्युनिटी, कम्युनिटीज थी, the Aryan communities lived in the Persian civilization and the communities divided, ठीक है, in the two parts, number one the Medes and number two the Persian. ठीक है, अब यहाँ पर जो पर्शियन लोग थे वो रहते थे, जिसकी वजह से, और कहाँ रह रहे हैं आपके सामने लिखा है कि साउथ ईस्ट पार्ट में ये रहते हैं पर्शियन लोग, इनको हिंदी में फारसी कहा गया है, और इसी वजह से आप यहाँ इसको क्या कह पा रहे हैं, पर्शियन सिविलाइजेशन, क्योंकि पर्शियन लोग यहाँ फारसी लोग रहते थे, इसीलिए इसका नाम फारसी सभ्यता भी इसको कह सकते हैं, ईरानी सभ्यता भी कह सकते हैं, पर्शियन सिविलाइजेशन, अनेक अनेक नामों से इस सभ्यता को पुकारा जाता है। लेकिन इसको पर्शियन सिविलाइजेशन कहते क्यों हैं, कहा क्यों गया? क्योंकि मैंने अभी आपको बताया कि पर्शियन लोग रहते हैं यहाँ पर साउथ ईस्ट पार्ट में, और जिसकी वजह से पर्शियन सिविलाइजेशन इसको कहा जाता है। इसके अलावा इसकी और भी महत्वपूर्ण जो बात है वो यह है कि जो फारसी लोग थे वो एक योग्य शासक थे। The Persian empire were able administrator. जो यहाँ के एम्पायर हो के जो लोग थे, जो शासक थे, जो रूलर थे, वो एक बहुत अच्छे लड़ाका थे। यहाँ के सैनिकों के पास भी बहुत अच्छा प्रशिक्षण होता था, इनके पास में अच्छी नस्ल के घोड़े भी होते थे। लेकिन ये एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पर सामने आती है कि जब ये अच्छे लड़ाके थे, अच्छे प्रशासक थे, अच्छे योद्धा थे, अच्छे लड़ाका थे, अच्छे इनके पास में सैनिक थे, प्रशिक्षण था, हथियार थे, सारी चीज़ें इनके पास में जब अच्छी थी, तो फिर ये सिकंदर से युद्ध में क्यों हार गए? हाँ, ये वास्तविकता है कि यहाँ के प्रशासक अच्छे थे, लड़ाका थे, लेकिन इसके बावजूद भी जब इनका सिकंदर के साथ में वॉर हुआ तो ये सिकंदर के साथ में युद्ध में हार गए थे। ठीक है, तो इसके अलावा आप यहाँ देख रहे हैं कि ये अनेक देवी देवताओं पर भी विश्वास करते थे। ठीक है, जो पर्शियन सिविलाइजेशन के लोग थे वो बेटा क्या करते थे, believed on the many god. ये अनेक देवताओं पर, जैसे कि सन गॉड होता था या फिर मून गॉड होता था जिसको चंद्रदेव या सूर्यदेव कहा जाता है, इस प्रकार के देवी देवताओं के ऊपर ये विश्वास करते थे, इनका बिलीव था, इसकी आराधना करते थे, इसमें श्रद्धा रखते थे। तो ये आपको बताया गया किसके बारे में, पर्शियन सिविलाइजेशन के बारे में। ठीक है, तो हमारा इस तरीके से ये जो सिविलाइजेशन वाला लेसन है ये हमने इस अपनी क्लास के अंदर कंप्लीट कर लिया है। एक बार बहुत शॉर्ट में आपको ये बता देता हूँ कि सिविलाइजेशन वाला हमारा जो पोर्शन है, हिस्ट्री का चैप्टर है एंशिएंट वर्ल्ड, और सिविलाइजेशन को भी दो भागों में डिवाइड किया गया है, कांस्य युग की सभ्यता और लोह युगीन सभ्यता, ठीक है, bronze age civilization and the iron age civilization. कांस्य युग की सभ्यता में फिर ये आप देख रहे हैं कि major, uh, the four type civilization in the bronze age civilization. Number one the Mesopotamian civilization और Egyptian civilization, Chinese civilization and the Indus valley civilization. On the other hand the Greek civilization, Roman civilization and the Persian civilization belong to the iron age civilization, ठीक है। और वन बाय वन हमने इन सारी सभ्यताओं के बारे में अपने इस वीडियो के अंदर डिस्कस किया है, ठीक है। आपको ये सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आई होंगी। इसके अलावा मैंने जैसे आपको बताया था लेक्चर की शुरुआत में कि हम अपने लेक्चर के अंदर जो है, जो प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछे गए या जो संभावित हमारे प्रश्न आ सकते हैं, एक गैस क्वेश्चन के रूप में आ सकते हैं हमारे परीक्षा के अंदर क्वेश्चन, तो वो मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने लिखे हैं। ज़्यादा नहीं है, फाइव क्वेश्चन है। इनको आप अच्छे से ध्यान से अगर मेहनत कर लेंगे इसके ऊपर तो आपको कोई ना कोई पेपर आपकी परीक्षा में मिल जाएगा। और थोड़े लॉन्ग क्वेश्चन के हिसाब से इसमें ये फोर मार्क्स के क्वेश्चन हैं आपकी, फोर मार्क्स के क्वेश्चन हैं, इन पर आपको थोड़ा ध्यान देना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पूरे चैप्टर में से ये। सबसे पहले आपके सामने लिखा है मेसोपोटामिया सभ्यता की विशेषताएं आपको बतानी, जो मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन है उसके बारे में आपको बताना है, ठीक है, कि उसके अंदर क्या-क्या चीज़ें हुआ करती थी। जैसा कि आपको मैंने बताया भी है लेक्चर के अंदर, तो अगर आप लेक्चर को बिना किसी स्किप के ध्यान से भी देखेंगे तो भी हम सारे सवालों के जवाब बहुत ईजीली दे देंगे आप, आपको कोई भी समस्या, कोई भी प्रॉब्लम आपके सामने नहीं आएगी अगर आप पूरी क्लास को, पूरे लेक्चर को बहुत ध्यान से देखते हैं, ठीक है। तो मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन की विशेषता पूछी जा रही है इससे आपके। सेकंड क्वेश्चन आपका क्या है भाई, प्राचीन एथेंस और स्पार्टा की जीवन शैली में अंतर बताइए। तो आपको क्या बताना है, आपको डिफरेंस बताना है, ठीक है, डिफरेंसेस, अ, बताने आपको between the, uh, uh, Athens and the Sparta, two famous city in the Greek civilization, number one the Athens and number two the Sparta, ठीक है। तो वो यही पूछ रहे हैं the major differences between the, uh, life style of the two cities, the two famous cities of the Greek civilization, number one the Sparta and number two the Athens. इनके बीच में जो लोग यहाँ पर रहते थे उनके जीवन में कैसे कैसे क्या क्या दोनों के जीवन शैली में अंतर थे। तीसरा देखिए हड़प्पा सभ्यता की विशेषताएं वो पूछ रहे हैं। हड़प्पा सभ्यता जिसको मैंने आपको बताया था कि जिसको इंडस वैली सिविलाइजेशन भी हम कहते हैं। लिखा है आपके सामने Indus valley civilization and the second name of the Indus valley civilization in the Harappan civilization, ठीक है, और उसी की विशेषताएं आपसे पूछी जा रही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 4, मानव विकास के प्रमुख चरण क्या रहे हैं, ठीक है, the major step of the human development in the world, ठीक है, विश्व के अंदर मानव ने जो विकास किया है किन किन चरणों को भारत के अंदर ही नहीं विश्व के अंदर किस तरीके से मानव का विकास हुआ है, इसके बारे में आपका क्वेश्चन है। And the next and the last question आपके सामने क्वेश्चन नंबर 5, रोम साम्राज्य कब और क्यों विभाजित हुआ, कैसे इसका, अ, डिक्लाइन कैसे हो गया ये, ठीक है, why and how the decline of the Roman civilization या रोमन एम्पायर, ये किस तरीके से ये सभ्यता जो कि आप देख रहे हैं कितनी बड़ी सभ्यता थी कि 3 कॉन्टिनेंट को कवर कर रही है, एशिया, अफ्रीका और यूरोप, तो फिर ये विभाजित कैसे हो गई, फिर इसका विखंडन कैसे हो गया, फिर ये डिक्लाइन इसका कैसे हुआ, ये 5 क्वेश्चंस हैं, ठीक है। अगर आप इस कोर्स को पूरा कंप्लीट करना चाहते हैं तो आप हमारे ऐप पर यानी कि PSC Pi Study Circle पर जाकर इस चैनल को, अ, इस ऐप को आप जो है वो, अ, डाउनलोड कीजिए और वहाँ पर आपको ये जो पूरा का पूरा, अ, इसका कोर्स है Social Science का आपका क्लास 10th NIOS का, वो आपको अवेलेबल हो जाएगा। तो मुझे उम्मीद है कि ये क्लास आपको अच्छी लगी होगी, बेहतर लगी होगी, समझ में आई होगी और आपके लिए यूज़फुल होगी बहुत सारी परीक्षा की दृष्टि से। तो मिलते हैं आपके साथ में अगली वीडियो में, तब तक के लिए keep study in Pi Study. Thank you.